हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में मैं unboxing करने वाला हूं Mi power bank two i ten thousand M A H power bank की। तो चलिए फटाफट से देखते हैं इसकी unboxing. बैंक तो कुछ इस तरीके से पैकेजिंग होके आती है। बॉक्स ओवरव्यू की बात करूं तो यहाँ पे आप लोगों को एम आई लिखा हुआ मिल जाता है। Mi power bank two i ten thousand M A H, sleek aluminium casing, two way fast charging, intelligent power output. इसके बाद लिथियम पॉलीमर बैटरी के साथ ही आप लोगों को देखने को मिल जाता है। यहाँ पे एक सीरियल नंबर लिखा हुआ है जिससे कि इस power bank के जो सीरियल नंबर या प्रोडक्शन होती है उसकी पहचान होती है। यहाँ पे Mi power bank two i ten thousand M H और यहाँ पे आप लोगों को वेरीफाई करने के लिए एक स्क्रैच का एक स्क्रैच कोड मिल जाता है, जिसको स्क्रैच करने के बाद आप mi dot com slash verify पे जाके इसको वेरीफाई कर सकते हैं कि ये जेन्युइन प्रोडक्ट है या नहीं। इसके बाद बात करूं पीछे की तरफ तो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाता है प्रोडक्ट के बारे में डिटेल्स, जैसे कि ten thousand M A H power bank, product name power bank और इनपुट आप लोगों को मिलता है five volt two two ampere और नाइन वोल्ट टू एम्पियर के ऊपर। Output U S B type A, फिर इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे डायमेंशन और इसके आउटपुट रेटिंग लिखी लिखी गई है। साथ में आप लोगों को क्वांटिटी और कंटेंट्स में दिखाया गया कि power bank के अंदर आप लोगों को इस बॉक्स के अंदर क्या क्या देखने को मिल जाता है। power bank एक मिलता है, एक यू एस बी केबल, एक यूजर मैनुअल आप लोगों को मिल जाता है। साथ में एम आर पी यहाँ पे बारह सौ रुपये लिखी गई है, बट मैंने इसको नौ सौ रुपये में परचेज़ किया है, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है। और आगे बात करूँ तो यहाँ पे कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग डिटेल और बाकी डिटेल्स लिखी गई हैं। यहाँ पे मेड इन इंडिया और ये क्वालिटी सर्टिफाइड है। तो चलिए फटाफट से अब शुरू करते हैं, देखते हैं कि बॉक्स के अंदर आप लोगों को क्या क्या मिल जाता है।
Happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave. I'm in a tropic club.
तो अंदर की बात करूं तो सबसे पहले आप लोगों को देखने को मिलता है एक यूज़र मैनुअल, एक power bank और एक यू एस बी केबल। तो यू एस बी केबल आप लोग को साइड में रखी मिलेगी, आप लोग इसको खींच के निकाल सकते हैं या पुश करके निकाल सकते हैं। और अभी बात करूं तो अब आप हमारे पास इस बॉक्स में कुछ बचा नहीं है, तो अब हम चलते हैं सीधे सीधे मेन कंटेंट की तरफ। तो हमारे पास ये जो यू एस बी केबल है, यू एस बी केबल काफ़ी पतली दी गई है, स्लिम दी गई है और फ्लेक्सिबल दी गई है। तो मैं तो कहूँगा कि Xiaomi हर चीज़ में अभी माहिर है, तो यू एस बी केबल भी बहुत अच्छी दी है, जल्दी ख़राब नहीं होगी। और ये जो आप लोगों को मिलती है माइक्रो यू एस बी केबल मिलती है, तो कोई टी टाइप सी केबल नहीं मिलती। अगर आपका टाइप सी फ़ोन है तो आप उसको अलग से आपको वो केबल लेनी पड़ेगी। अब बात करूँ यूज़र मैनुअल की, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं वो वेरीफाई करने वाला जो आप लोगों को डिटेल्स दी गई हैं वो यहाँ पे बताई गई हैं कि कैसे आपको वेरीफाई करना है स्क्रैच करके। और इसके बाद पीछे की तरफ आप लोगों को बताया गया कि आप लोगों को यहाँ पे क्या क्या मिल जाता है। तो यहाँ पे दो U S B type A port दिया गया है, साथ में एक माइक्रो यू एस बी आउटपुट, और यहाँ पे आप लोगों को पावर पावर चेक करने के लिए एक बटन दी गई है, साथ में पावर इंडिकेटर दिया गया है। तो यहाँ पे आप लोगों को लिखा मिल जाता है कि क्या क्या चीज़ें हैं इससे जुड़ी हुई, जैसे कि ये दो मिनट बाद अपने आप ही बंद हो जाएगा। और ये एक स्मार्ट power bank है, तो आप लोगों को कोई भी बटन प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, जैसे ही आप प्लग इन करेंगे ऑटोमेटिक ले लेगा। बट यहाँ पे एक चीज़ है जो कि मैं अभी अब थोड़ी देर में आप लोगों को बताऊँगा। क्वालिटी में यहाँ पे ली पॉलीमर बैटरी दी गई जो कि फ़ोन में यूज़ होती है, तो काफ़ी अच्छी बात है, जिससे कि आप लोगों को आउटपुट बहुत अच्छी मिल जाती है। यहाँ पे डिस्चार्जिंग की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को बताया गया कि जब आप तो पच्चीस परसेंट चार्ज रहेगा या पचास परसेंट चार्ज रहेगा या पचहत्तर परसेंट या हंड्रेड परसेंट। तो यहाँ पे क्या क्या ब्लिंक होगा क्या क्या नहीं होगा उसके बारे में समझाया गया। आप इसको यूज़ करेंगे तो आप आसानी से समझ जाएंगे। रही बात चार्जिंग में भी आप लोगों को कुछ इसी तरीके से बताया गया कि जितना भी आपका जिस जितने परसेंटेज पे अभी चार्ज हो रहा होगा वो वो पार्ट अभी ब्लिंक करेगा। तो जैसा कि आप लोगों ने देखा कि इसमें आप लोगों को सारी डिटेल मिल जाती है। तो पहली बार ले रहे हैं तो इसको ज़रूर पढ़िए क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है यूज़र मैनुअल। अब इसके बाद बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को एक पैकेजिंग के साथ आप लोगों को power bank मिल जाता है। तो इस पैकेजिंग से आप लोगों को निकालना है। अभी चलते हैं पैकेजिंग की तरफ। तो यहाँ पे मैंने देखा कि जो पैकेजिंग मटेरियल है वहाँ पे भी उसका एक रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा हुआ है जो कंपनी बनाती है। साथ में ये बाईबैक प्राइस पे, यानी कि अगर आप एक हज़ार पीस इसको देंगे तो आप एक रुपये पा सकते हैं। या ऐसी तरीके के एक हज़ार प्लास्टिक अगर आप देते हैं Xiaomi India को तो आप एक हज़ार रुपये एक रुपये पा, पा जाएंगे उनसे। मुझे पता है अमाउंट बहुत कम है, लेकिन मैंने देखा कि ये काफ़ी अच्छी चीज़ है कि हो सकता है कि लोग इसको कलेक्ट करें, कुछ लोग इसको कलेक्ट कर सकते हैं। अब बात करें आगे की तो यहाँ पे देख सकते हैं जैसा कि ये ब्लैक कलर का मैंने power bank मंगाया हुआ है, काफ़ी स्लीक डिज़ाइन है और हर चीज़ आप लोगों को देखने को मिल जाती है यहाँ पे। जैसे कि यहाँ पे आप लोगों को U S B type A type A port मिल जाता है। इसके बाद आप लोगों को एक बटन मिल जाती है, साथ में आप लोगों को ब्लिंकिंग और उसके बाद आप लोगों का माइक्रो यू एस बी आउटपुट मिल जाता है। नीचे की बात करूँ तो यहाँ पे आप लोगों को और भी डिटेल्स देखने को मिल जाती हैं जो कि बॉक्स पे आप लोगों को मिली है। सेम वही डिटेल्स यहाँ पे भी लिखी गई हैं। तो अगर आप लोग इसमें इंटरेस्टेड हैं तो पढ़ सकते हैं। यहाँ पे सीरियल नंबर भी होता है आपके power bank का, जिसके बाद आप इस पर वारंटी क्लेम वगैरह कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को और भी चीज़ें बताऊंगा मैं भी इस power bank से जुड़ी हुई। यहाँ पे पीछे डिटेल्स लिखी हुई हैं। अब चलते हैं सबसे पहले ऊपर की तरफ। तो यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं इस बटन से हम चेक कर सकते हैं कि हमारा जो power bank है वो कितना परसेंट चार्ज है। अब चलते हैं इसको प्लग इन करके देखते हैं कि अब हम जब किसी भी फ़ोन में हम इसको लगाएंगे तो फिर क्या होता है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि ये फास्ट चार्ज सपोर्ट करता है। पहला ऐसा power bank है जो इस प्राइस में आप लोगों को फास्ट चार्जिंग देता है। तो चलिए इसको टेस्ट करते हैं फटाफट से। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे लगाऊंगा अपने Redmi four phone में, जो कि फास्ट चार्ज पहले सपोर्ट करता था, बट अब Xiaomi ने उसको डिसेबल कर दिया है। तो अभी आप लोगों को पता है कि फास्ट चार्जिंग को देखने के लिए आप लोगों को नोटिफिकेशन स्लाइड करना होगा, तभी आप लोगों को पता चलेगा कि आपका फ़ोन फास्ट चार्ज हो रहा है या नहीं। तो सबसे पहले चलते हैं नोटिफिकेशन एरिया में। तो देख सकते हैं आपकी बैटरी के बगल में कोई भी आइकन नहीं आया हुआ है। अब हम यही सेम चीज़ ट्राई करेंगे दूसरे फ़ोन पे जो कि फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है। इसके बाद मैं आप लोगों को दिखाऊंगा और भी चीज़ें इस power bank से जुड़ी हुई। तो इसको मैं जब हम अपने Redmi Note five में कनेक्ट करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं चार्जिंग शुरू हो गई और ऊपर की तरफ आप लोगों को एक फास्ट चार्ज का सिंबल मिल जाता है, यानी कि ये अभी फास्ट चार्ज कर रहा है। अब फास्ट चार्ज जो है वो अलग अलग जितने भी सपोर्टेड हैं या फिर आप लोगों का power bank जो है वो आपका quick charge two point zero तक सपोर्ट सपोर्ट कर रहा है, तो फिर उसके अकॉर्डिंग ही चार्ज करेगा, उससे ज़्यादा नहीं। अब यहाँ पे सबसे मेन अच्छी बात मैं जिसके वजह से इसको मैंने मंगाया है वो है छोटे डिवाइसेस को चार्ज करने के लिए आपको दो बार इस बटन को प्रेस करना होगा। इसके बाद आपका power bank छोटे डिवाइसेस को चार्ज करने के लिए रेडी है। तो जैसा कि अभी आप देख सकते हैं कि सिंगल लाइट ब्लिंक हो रही है, यानी कि अभी ये चार्ज जो छोटे डिवाइसेस हैं उसको चार्ज करने में। अभी ये शुरू हो गया है। तो इसको प्लग करते हैं डायरेक्टली हम अपने इस ये सोनी के ईयरफोन में, जो कि यानी कि ये हेडफोन ईयरफोन आप आपका इसको आप कॉलर हेडसेट बोल सकते हैं। तो मैं इसमें प्लग इन करता हूँ। तो जैसे ही आप देखा मैंने प्लग किया तो यहाँ पे लाइट जल गई है और ये चार्ज हो रहा है। और इसके लिए आप लोगों को ज़्यादा बड़ी पावर पावर आउटपुट देने की ज़रूरत नहीं होती है, इसलिए छोटी ही होती है अमाउंट। तो इसके लिए आप लोगों को ये फीचर मिल जाता है इस power bank में, जो कि मुझे काफ़ी पसंद आया। अब मैं इसको कनेक्ट करूंगा अपने सोनी के स्मार्ट वॉच में, स्मार्ट बैंड में, और जहां से मुझे पता चलेगा कि ये चार्ज हो रहा है या नहीं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जैसे ही मैं इसको प्लग करूंगा तो यहाँ पे लाइट ब्लिंक होना शुरू हो जाएगी। अब आपको खास बात बताऊं इस बैंड की, तो ये आप लोगों को ज़्यादा बड़े अमाउंट जो आपके चार्जर आउटपुट देते हैं उससे जल्दी चार्ज नहीं होता, तो इससे आसानी से चार्ज हो रहा है और मुझे इससे आउटपुट भी मिला है। तो अभी मैं आप लोगों से बात करूं आगे की, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोगों को हर एक चीज़ बिल्कुल साफ साफ दिखाई दे रही है और आप बिल्कुल ईजी टू यूज़ बनाया गया। इसका इंटरफेस काफ़ी ईजी है और हाथ में बिल्कुल आपके फिट हो जाता है। जैसा कि आप देख सकते हैं लंबाई और चौड़ाई से भी आपके हाथ में बिल्कुल ईजिली फिट हो जाता है। अगर आप इसको पॉकेट में भी कैरी करेंगे तो आप लोगों को आसानी होगी इसको कैरी करने में। अब बात करूं तो यहाँ पे आप लोगों को इसको खरीदने के लिए लिंक नीचे है और देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। इसी तरीके से हमारे चैनल पर बने रहिए और लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Tech render signing off.